सफेद कुर्ता पाजामा और गले में गमछा डालकर झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन कलेक्ट्रेट पहुंचे और साहिबगंज की बरहेट विधानसभा सीट से नामांकन भरा। हेमंत सोरेन का नामांकन तो हो गया, लेकिन BJP अभी तक ये तय नहीं कर पाई है कि झारखंड की सत्ता के सबसे बड़े चेहरे के सामने वो किसे मैदान में उतारेगी। BJP ने पूर्व मंत्री लुइस मरांडी को बरहेट से लड़ने का ऑफर दिया था, लेकिन उन्होंने न सिर्फ ऑफर ठुकराया बल्कि जेएमएम में जाकर शामिल हो गई। इसने BJP को नया झटका दे दिया।
पूरे देश के जितने भी इनके ताकतवर कथाकथित उनके पार्टी में सभी लोग यहाँ हैं। ये कुछ दिनों के लिए आए हैं, फिर इनको ढूंढने से नहीं मिलेंगे।
इधर बरहेट सीट से हेमंत सोरेन ने नामांकन भरा तो गिरिडीह की गांडेय सीट से हेमंत की पत्नी कल्पना सोरेन भी नामांकन भरकर चुनावी मैदान में उतर आईं। BJP ने हेमंत सोरेन के खिलाफ प्रत्याशी भले अभी तक तय न किया हो, लेकिन कल्पना सोरेन के सामने मुनिया देवी को जरूर मैदान में उतार दिया है। हालांकि रांची की राजनीति में एक चर्चा जोरों पर है कि जिस मुनिया देवी को BJP ने टिकट दिया वो मजबूत नहीं है।
हम लोग नामांकन किए हैं और गांडे से, तो मैं बस ये कहना चाहूंगी जो सेवा उन्होंने मुझे दी है, फिर मुझे मौका दीजिए और मैं उस सेवा में पूरी खरी उतरूंगी।
BJP की परेशानी सिर्फ हेमंत सोरेन या कल्पना सोरेन भर नहीं है, बल्कि बसंत सोरेन से लेकर महुआ मांझी तक BJP के सत्ता में वापसी वाले रास्ते में रोड़ा बने हुए हैं। महुआ मांझी जेएमएम की राज्यसभा सांसद हैं और रांची से पार्टी ने उन्हें प्रत्याशी बनाया है। उन्होंने भी आज ही नामांकन भरा। इन बड़े चेहरों ने ही भारतीय जनता पार्टी को सोचने पर मजबूर कर दिया है कि वो किस रणनीति के साथ चुनावी मैदान में आगे बढ़े। हालांकि दावे जेएमएम को सत्ता से हटाने के जरूर हो रहे हैं।
कांग्रेस और जेएमएम की सरकार ने झारखंड को तबाह और बर्बाद कर दिया है। 350-300 करोड़ रुपया बरामद हो रहे हैं मंत्रियों के, कांग्रेस के सांसदों के यहाँ से, जेएमएम के नेताओं के यहाँ से। ये पूरे झारखंड को बेच के खा गए हैं। और।
BJP का दावा अपनी जगह है, लेकिन झारखंड की राजनीति में जेएमएम ने बड़े चेहरों को मैदान में उतारकर BJP के रणनीतिकारों को सोचने पर जरूर मजबूर कर दिया है।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।